आज के वीडियो में हम एक हेल्दी और बहुत ही डिलीशेज ड्राइफरूट मिल्कशेक बनाएंगे और इस मिल्कशेक को घर पे बनाना बहुत आसान है तो चलिए फिर इस रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज दू सब्सक्राइब तो माई चैनल और वीडियो को जरूर लाइक कीजिए ड्राइफरूट मिल्कशेक बनाने के लिए हम लेंगे आठ से दस बादाम आठ से दस काजू और यहां पर में ले रही हूं थोड़ा सा पिस्ता क्यूंकि पिस्ता डालने से मिल्कश से वो मैंने निकाल दिये है अब हम इसमें दो से तीन अंजीर आड़ करेंगे अंजीर अगेन इस वेरी हल्दी रिच सोर्स ऑफ कैल्शियम और यह आपको काफी समय तक फुल भी रखेगा अब हम इसमें वन कप हॉट पॉटर आड़ करेंगे हॉट वोटर आड़ करने से जो ड्राइफ रूट्स है वो बहुत ही जल्दी सॉफ्ट और टेंडर हो जाएंगे और फिर इन्हें ग्राइंड करना बहुत आसान हो जाएगा अब हम इसे आदे गंटे से एक गंटे तक इसे भीगो के रखेंगे अब 30 मिनिट्स के बाद ड्राइफ रूट्स जो है अच्छे से सॉफ्ट और टेंडर हो गया है तो चलिए फिर अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं एक मिक्सर जार में हम सारे ड्राइफ रूट्स को ले लेंगे और पानी को डिसकार्ड कर देंगे अब हम इसमें वन कप मिल्क अड़ करेंगे क्योंकि यह जो मिल्क शेक है यह बहुत ही जादा थिक रहता है इसलिए हम शुरू में एक कप मिल्क डालेंगे और सारे ड्राइफ रूट्स को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे अब हम इसमें एक टेबल स्पून हनी अड़ करेंगे और मिल्क शेक का फ्लेवर को एन्हांस करने के लिए इसमें हम थोड़ा सा इलाइची का पाउडर और जाइफर्ड या नटमेक को भी अड़ करेंगे अब हम इसमें वन कप चिल्ड मिल्क अड़ करेंगे अब हम इसमें थोड़े से आइस क्यूब्स को अड़ करके सारी चीजों को एक बार फाइनली ग्राइंड करेंगे आप इसे बना के फ्रिज में भी रख सकते हो तो फ्रेंड आपको आज कर ये वीडियो अच्छा लगा है दू लाइक दे वीडियो और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दू सब्सक्राइब तो मैं चैनल जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो मैं आप से मिलती हूँ वन मोर वीडियो के साथ चिल देन टेक केर और बबाई